नमस्कार, Jasbir Creations चैनल पे आप सब बहनों का स्वागत है। आज हम तीन कलर से आपके लिए बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन बनाने जा रहे हैं। ये डिज़ाइन इतना सुंदर बनता है, इसको आप बेबी प्रोजेक्ट में किसी में भी डाल सकते हैं। कोई भी आप दो कलर तो लेने हैं, ग्रीन और रेड, ये तो भी ये तो बनाने, क्योंकि फूल यही का अच्छा लगता है। इस कलर में आप अगर वाइट कलर लगाना है, क्रीम कलर लगाना है, लाइट कलर लगाना है, वो बेस बना सकते हैं। फूल इन दो कलर का बना बनेगा। इसमें आप डार्क कलर ले सकते हैं, थोड़ा सा लाइट ले सकते हैं, थोड़ा डार्क ले सकते हैं। तो ऐसे आपने इस प्रोजेक्ट को बनाना है और बेबी बच्चों के लिए इसको बनाना है। जब हम बच्चों के लिए ये डिज़ाइन बनाते हैं ना, बेबी फ्रॉक में डालिए, बेबी स्वेटर में डालिए, कार्डिगन में डालिए, लेडीज़ अपनी जैकेट में डाल सकती हैं और बनकर बहुत सुंदर लगता है। इसके लिए फ्रेंड्स हमने क्या करना है, आठ फंदों के मल्टीपल्स के हिसाब से फंदे लेने हैं। हमने तीन फंदे पहले लेने हैं, तीन फंदे लास्ट में। ये तो हमने रखने ही है इस डिज़ाइन में फंदे। बॉर्डर आप बुन सकते हैं, कोई भी बॉर्डर की कोई वो नहीं है, बॉर्डर अपने हिसाब से बुनिए। उसके बाद जब आपने डिज़ाइन स्टार्ट करना है तो इमीडिएटली आप बॉर्डर के ऊपर उसी टाइम स्टार्ट कर सकते हैं। तो तीन फंदे लास्ट में, तीन फ्रंट में, बीच में हमने दो पे जहाँ पे फूल बनेगा, आगे दो पे जहाँ पे, और छः छः फंदे बीच में छोड़ेंगे, फिर दो पे तीन फूल बनाएंगे। आप अपने फंदे डाल लीजिए जितने डालने हैं उसके हिसाब से फूल बनाएंगे। तो फ्रेंड इसके लिए हमने क्या करना है, सबसे पहले फर्स्ट सिलाई हमने तीन फंदे बुनने हैं। ये देखिए हमने तीन फंदे बुने। अब हमने रेड कलर अभी नहीं स्टार्ट करना, ग्रीन स्टार्ट करना है। तो हम ग्रीन को बाइंड करेंगे, अगर बाइंड नहीं करेंगे तो थ्रेड निकल जाएगा। तो इसके लिए हमने क्या करना है, दो फंदे ग्रीन बुनने हैं ऐसे, ठीक है। अब दो फंदे ग्रीन बुने तो आगे हमने छः फंदे इस कलर के बुनने हैं। बेस जो है हमारा दो तीन चार पाँच छः, छः फंदे बुन लिए। फिर हमने दो फंदे ग्रीन कलर के बुनने हैं। तो फंदे आप उतनी स्पेस रखिए, जब आप आगे जाते हैं तो थोड़ा सा ढीला होना चाहिए, अगर टाइट करेंगे तो डिज़ाइन टाइट हो जाएगा, कस जाएगा। तो दो फंदे फिर सीधे सिंपल, फिर छः फंदे हमने इसी कलर के बनाने हैं जो हमारा बेस है।
दो, चार, छः। उसके बाद दो फंदे हमने फिर ग्रीन कलर के बनाने हैं, हमने फ्लावर स्टार्ट किया है, ठीक है। फिर आगे जो लास्ट में हमारे प्रोजेक्ट में फंदे आएंगे, ऐसे फंदे तो आप बढ़ाते जाएंगे, दो छः दो छः दो छः दो छः, लेकिन लास्ट में दो ग्रीन और तीन सिंपल फंदे आने चाहिए। ये हमारी फर्स्ट सिलाई है। अब हम आते हैं इसकी सेकंड सिलाई पे। तो सेकंड सिलाई पे हमने क्या करना है, तीन फंदे हमने जो बुने थे वही उल्टे बुनने हैं, सीधे बुने थे तो उल्टे बुने। अब जो दो फंदे हमने स्लिप करने हैं, इनको नहीं बुनना है, समझे, नहीं बुनना है। आगे वाले छः फंदे हमने बुनने हैं, दो तीन चार पाँच छः, छः फंदे हमने बुन लिए। फिर आगे डिज़ाइन के दो फंदे आए हैं तो इनको स्लिप करना है, लेकिन उससे पहले हमने इस थ्रेड को वापस लेके जाना है, क्योंकि इस थ्रेड से अब हम रॉन्ग साइड में नहीं बुन रहे हैं। तो ऐसे पहले थ्रेड को ले आइए इसके ऊपर, फिर इससे दो फंदे स्लिप कीजिए, फिर हम एक दो तीन चार पाँच छः फंदे सिंपल बुने। फिर हमने दो फंदे स्लिप करने हैं, उससे पहले ही आप इस थ्रेड को आगे ले आइए, ऐसे हम बता रहे हैं ना इस थ्रेड को, क्योंकि फिर हमने राइट साइड से इसको स्टार्ट करना है, रॉन्ग साइड का काम ख़त्म है। इस, इससे हमने फंदे स्लिप करने हैं, कर लिए। अब हम आगे तीन फंदे बुनेंगे जो सिंपल हैं। तो ऐसे आपने रॉन्ग साइड में थ्रेड को वापस साथ ले आना है, है ना। अब हम फिर इस ग्रीन थ्रेड से बुनना है, इसलिए हम अब थर्ड सिलाई में आ गए हैं। तो थर्ड सिलाई में हमने दो ही फंदे बुनने हैं, सिंपल बुन लिए। अब जो ये दो फंदे हैं ना हमारे ग्रीन, हमने इस फंदे को इसके ऊपर से पलटाना है, इसको बुनना नहीं है, अभी दो ही बुने हैं, इसके ऊपर से पलटा दिया ऐसे, ठीक है। इस फंदे को ले लेंगे बिना बुने, हम इस सिलाई पे ना ले लेंगे, ठीक है। हाँ ले लिया। अब जो ये फंदा है दिख रहा है हमें, तो जे उठाना है हमने इसका पीस जे वाला, और इस फंदे को हमने ग्रीन बुनना है, बुन दिया। ऐसे ही हमने इधर करना है, इस फंदे को इस फंदे से पलटा देना है ऐसे। इस फंदे को इधर ही रखना है, लेकिन जो हमने ये फंदा पलटाया है ना, इसकी ए वाला पीस लेना है, दो पीस है ना, जे वाला लेना है। इसको हमने ग्रीन बुनना है ऐसे सिलाई डाल के। फिर दो ग्रीन हो गए। अब बीच में हम पांच फंदे अब सिंपल बुनेंगे इसी कलर के, जो हमारा ये कलर है ना बेस, इससे हमने पांच फंदे बुनने हैं। एक जो निकाला था, दो, तीन, चार, पाँच बुन लिए। अब फिर इन दो फंदों को हमने बाहर निकालना है, तो ग्रीन फंदा पहले इससे टपाएंगे तो हमारे इधर छः फंदे फिर हो गए, दो चार छः बेस के छः फंदे हो गए। अब हमने जे वाला पीस उठाना है ग्रीन का और इसको हमने बुनना है, ऐसे बुन लिया। अब दूसरे दो फंदों में से भी इस फंदे को बाहर निकालना है, फिर इस सिलाई पे ले आना है और इस फंदे को पहले उठाएंगे, जहाँ रखेंगे और ऐसे भी बुन सकते हैं। दो फंदे ग्रीन बुन ले। अब आगे हमने पांच फंदे, एक दो तीन चार पांच फंदे फिर बुन लिए। अब ये जहाँ छः फंदे ही रखने हैं तो हम ये फंदा ऊपर से पलटाएंगे, इस फंदे को ले आएंगे तो छः फंदे हो जाएंगे और इनको बुनेंगे नहीं, लेकिन हम ग्रीन को बुनेंगे। इस ग्रीन पीस को उठा लेंगे और इसको हम ग्रीन बुनेंगे। एक, अब जे फंदा इधर उठाएंगे और फंदा फिर इधर ले आएंगे और तीन फंदे रहेंगे। इस ग्रीन फंदे को ऐसे उठाएंगे और इसको भी बुन लेंगे, तो हमारे दो के दो फंदे ग्रीन फिर हो गए, बाकी फंदे हमारे वैसे ही हैं। तो ये हमारी थर्ड सिलाई है। फिर दो फंदे हो गए, छः फंदे, दो फंदे, छः फंदे, दो फंदे। अब हमारी फोर्थ सिलाई है। फोर्थ सिलाई में हमने क्या करना है, तीन फंदे बुनने हैं जो बुनते हैं सिंपल। अब इन दो फंदों का एक करना है, तो पहले इस थ्रेड को इधर कीजिए, फिर इस थ्रेड को यूज कीजिए, तो दो का एक किया। आगे हमने छः फंदे बुनने हैं, दो तीन चार पाँच छः, फिर दो का एक करना है ऐसे। फिर हमने छः फंदे बुनने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, फिर हमने दो का ग्रीन वाला एक करना है और फिर हमने तीन फंदे लास्ट में बुनने हैं। ठीक है, चार सिलाई हमारी कंप्लीट होगी। अब हम आते हैं इसकी फिफ्थ सिलाई पे। अब देखिए जब हम फिफ्थ सिलाई बुनेंगे तो जहाँ हमारा एक फंदा कम हो गया, एक फंदा जहाँ कम हो गया, एक फंदा यहाँ कम हो गया, तीन फंदे कम हुए हैं। इन्हीं तीन फंदों को हमने फिर बढ़ाना भी है, तो कैसे, ये देखिए ये हमारी नीचे की डंडी बन गई है, बड जो जहाँ से फूल निकलता है, जैसे ये बड छोटे छोटे बन गई ना पत्ती, फिर ये डंडी बन गई। अब हमने जहाँ भी फंदा बढ़ाना है, जहाँ भी जहाँ बराबर फंदे करेंगे तो क्या करना है, इसको आपने ध्यान से देखना है। और फिर हमने रेड कलर लगाना है, इसको हमने फिनिश कर देना है। अभी फंदा नहीं बढ़ाएंगे हम, पहले रेड थ्रेड लगाएँगे। तो हमने फूल बनाना है। फूल बनाने के लिए हम इसको इसके साथ फिर बाइंड करेंगे, ठीक है ना। अगर बाइंड नहीं करेंगे तो फूल अच्छे से नहीं बनेगा। तो हमने जो ग्रीन थ्रेड लगाया था उसी के साथ बाइंड कर लिया, ठीक है, ये बाइंड कर लिया। अब हमने क्या करना है, रेड कलर से, ये जो हमारा रेड कलर है ना, इससे हमने बुनना है। आ, तीन फंदे तो सिंपल पहले बुनने हैं, जो हमारा बेस है, बे नीचे का, दो तीन, तीन फंदे बुन लिए। अब इसी फंदे से फूल निकालना है तो हम क्या करेंगे, हम रेड कलर लगाएंगे, ठीक है। तो रेड कलर को जब हम लगाएंगे तो इसको दबा लेंगे, फिर लाएंगे रेड कलर को। रेड कलर से हम तीन तीन बार फंदा निकालेंगे, एक बार निकाला है ना, फिर हम थ्रेड को आगे करेंगे, फिर इसी फंदे में से फंदा निकाल लिया, तो हमारे कितने हो गए, तीन। अब इन तीनों फंदों को हमने इस सिलाई पे ले लेना है और इस कलर से बुनना है जो हमारा बेस है। ये देखिए ऐसे बुन लिया। अब ग्रीन वाले थ्रेड को थोड़ा सा हमने टाइट करना है कि हमारा फूल बना रहे। अब हमने क्या करना है, जहां हमने एक फंदा किया था दो का, तो अब हमने इसको अपनी तरफ लाना है थ्रेड को, और जो सीधा फंदा है इसके साथ वाला जे वाला पीस जो ये होता है ना, ये वाला साथ में दिखता है सिंपल, ये वाला पीस ये उठाकर जहाँ रखना है और उल्टा बुन देना है। उल्टा बुन के ये फूल बन गया और फंदा भी बढ़ गया, दो फंदे हो गए। अब हम थ्रेड पीछे करेंगे और छः फंदे बुनेंगे, इसको हम गिनती नहीं करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। छः फंदे फिर बीच में आ गए, दो जहाँ फिर ग्रीन आएंगे जब फूल बनेगा। अब हम ग्रीन पे फूल बनाना है तो हम क्या करेंगे, थ्रेड को जहाँ लाएंगे एक बार फंदा निकाल लेंगे, थ्रेड आगे करेंगे दो, फिर इसी को बुनेंगे तीन। तो तीनों फंदों को इस सिलाई पे हमने बराबर लाना है। ले आए इस सिलाई में। जब इस सिलाई में ला कर हमने रेड को छोड़ देना है और इससे फंदा निकालना है, ऐसे फूल बन गया। थ्रेड आगे किया, इसके आगे वाला पीस उठाना है, जे वाला, इसको जहाँ पे रखा सिलाई पे, इसको उल्टा बुनना है हमने, ध्यान रखना है। फिर हम छः फंदे आगे सीधे बुनेंगे, उस सीधे फंदे को भी बुनना है जहाँ उल्टा निकाला था। तो छः फंदे हमारे सीधे आ गए, ठीक है। अब जहाँ फिर फूल बनेगा इसको उतनी दूरी पे उसी हिसाब से लाना है। ले आए, थ्रेड आगे किया, फिर फंदा निकाला तो तीन बन गए। तीनों फंदों को लिया और इस फंदे से फूल बना दिया, इस थ्रेड से, हाँ इस थ्रेड से फूल बना दिया। थ्रेड को आगे किया, इस पीस को उल्टा बुना, बाकी तीन फंदे सीधे बुने। तो हमारे ट्वेंटी फोर फंदे थे, तो ट्वेंटी फोर फंदे हमारे फिर बन गए। दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस और चौबीस। फंदे कम नहीं होने चाहिए। अब हम आते हैं इसकी रॉन्ग साइड पे। तो रॉन्ग साइड हम पूरी उल्टी ही बुनेंगे। ये हमारी सिक्स सिलाई है, फिफ्थ सिलाई में हमने फूल बनाया था और ये हमारी सिक्स सिलाई है। तो सिक्स सिलाई हम पूरी उल्टी बुन के रेडी करेंगे। अब आते हैं इसके आगे हम क्या करेंगे। ये देखिए कितना सुंदर फूल बना है। अब हमारा फूल जहाँ बनेगा और यहाँ बनेगा, तो हम क्या करेंगे, ये हमारा छः सिलाई में डिज़ाइन बनकर रेडी हुआ है। अब दो सिलाई हम बीच में प्लेन बनाएंगे, बिल्कुल प्लेन सीधी पूरी बनाएंगे ऐसे, पूरी सीधी। अब हम पूरी उल्टी बनाएंगे। और इसमें एक और बात, ये देखिए हमने फूल बनाया था तो एक ही सिलाई रेड आई। अब रेड सिलाई हमारी रॉन्ग साइड पे आ गई है, तो हम राइट साइड से स्टार्ट करते हैं। रेड तो ये जहाँ पे है तो काट के तो लगाएंगे नहीं, तो हमने आपको सिक्स सिलाई में बताना था कि भी इस थ्रेड को भी वापस कैसे लाना है। लेकिन अब हम इस रॉन्ग साइड में ही, क्योंकि रॉन्ग साइड से ही लाते हैं, अब हम इसको रॉन्ग साइड में वापस कैसे लाना है वो हम आपको बता देते हैं। जैसे हमने इतना सा बुना, इतना बुना, थ्रेड को वापस लाना है तो जहाँ रखा और फिर वापस ले आए। थोड़ा सा और आगे बुनेंगे छः फंदे, फिर हम थ्रेड को आगे लाएंगे ऊपर से ऐसे और फिर हम फंदे बुनेंगे, क्योंकि हमने थ्रेड बिना बुने वापस लाना है तो कैसे लाना है वो हम आपको बता रहे हैं। ये हमने सिक्स सिलाई में ही लाना था, लेकिन जो हम दो प्लेन बना रहे हैं अगर आप भूल जाएं तो उसमें भी वापस ला सकते हैं। ये देखिए हम वापस ले आए थ्रेड को, राइट साइड में हमारे तीनों थ्रेड हैं, ठीक है, ए राइट साइड है तो राइट साइड में थ्रेड होने चाहिए जब हम डिज़ाइन को स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए ये फूल बन गया, दो, दो तो तीन फूल बने हैं। अब हमने इसके बीच में फूल बनाना है तो हम क्या करेंगे, पहले जो हमारे तीन फंदे हमने छोड़े थे ना वो तीन फंदे बुन लेंगे। उसके बाद जो डिज़ाइन ये बना है जहाँ पे और जहाँ पे दो चार छः, छः फंदे बीच में हैं जी, ठीक है, दो चार छः, इसके दो बीच में डिज़ाइन बनेगा। तो हम क्या करेंगे, तीन फंदे जे हैं और चार फंदे जे उठा लेंगे, बुन लेंगे। ये देखिए तीन फंदे हमने ये बुने हैं, तीन फंदे जे हैं। अब हमने क्या करना है, जहाँ पे डिज़ाइन डालना है तो हमने छः फंदे छोड़ने हैं टोटल। पहले हमने तीन छोड़े थे, अब तीन और ले लेंगे, है ना, इस फूल के से पहले तीन लिए तो छः फंदे छोड़े। अब जहाँ पे हमने ये डिज़ाइन को स्टार्ट करना है ऐसे कर दिया। फिर क्योंकि बीच में करना है, आगे हम छः फंदे सिंपल बुनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, छः फंदे हमने बुन लिए। अब जहाँ दो पे डिज़ाइन स्टार्ट होगा तो एक दो, फिर छः फंदे बुनेंगे, एक दो तीन, हाँ सॉरी, हम ना जहाँ छः नहीं सात फंदे छोड़ेंगे तब डिज़ाइन एडजस्ट होएगा। थोड़ा सा हम रॉन्ग हैं तो हम वहाँ अब जाएंगे। तो हमने क्या करना है, सात फंदे बुनेंगे तब डिज़ाइन बीच में आएगा। ये देखिए फ्रेंड, छः सिलाइयों का डिज़ाइन बन गया है, दो सिलाइयाँ प्लेन बनाई है। अब हमने इसके बीच में डिज़ाइन स्टार्ट करना है तो हम क्या करेंगे, अब ये देखना, जब हम डिज़ाइन स्टार्ट करेंगे तो हम तीन फंदे जो हमारे पहले फर्स्ट फंदे थे वो बुनेंगे, दो और तीन बुन लिए। आगे हम चार फंदे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे बुने, तीन पहले थे तो हमारे वो टोटल हो गए सात फंदे। अब हमने इन दो फंदों पे डिज़ाइन को स्टार्ट करना है, तो हम ग्रीन कलर से स्टार्ट करेंगे। एक, दो, ठीक है, आराम से ये लेना है, टाइट नहीं खींचना है। फिर हम छः फंदे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे फिर लेंगे सिंपल, और फिर दो पे डिज़ाइन स्टार्ट करेंगे। एक, दो, बाकी हम चार फंदे जे बुनेंगे, तीन फंदे जे, तो सात टोटल फंदे हम लास्ट में बुनेंगे। ये देखिए हमने सात फंदे बुन लिए हैं, बीच में छः हैं, तो अपने प्रोजेक्ट में आप दो छः दो छः दो छः आएंगे, लास्ट में सात, फर्स्ट में सात, सात फंदे। अब हम इन सात फंदों को पहले बुन लेंगे। सात फंदे हमने बुन लिए हैं, ठीक है। अब दो फंदे हमने स्लिप किए हैं बिना बुने उतारे। आगे हमने छः फंदे बुनने हैं, दो, तीन, चार, पाँच, छः। दो फंदे स्लिप करने हैं, उससे पहले थ्रेड आपने इधर ले आना है राइट साइड में, तो हम दो फंदे स्लिप करेंगे, थ्रेड भी ले आए और फिर हम छः फंदे बुनेंगे, छः नहीं सात, क्योंकि ये हमारे लास्ट के फंदे हैं, ठीक है। हमारी दो सिलाई डिज़ाइन की फिर बन गई है। अब हम थर्ड सिलाई में है। थर्ड सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा, हमने पाँच सात फंदे हैं तो छः फंदे पहले बुनने हैं, तो हमने छः फंदे बुन लिए, दो, चार, छः। अब हमने इस फंदे को पलटाना है ऐसे, इस फंदे से, इस फंदे को इधर ले आएंगे तो सात फंदे हो गए। इस फंदे को हमने इधर डालकर ग्रीन बुनना है, ठीक है। फिर जहाँ से फंदा निकाल के टपा कर इसको इधर ले आना है और इस फंदे को बुनना है ग्रीन से। दो फंदे हो गए। फिर बीच में हमने पांच फंदे बुनने हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर हमने ऐसा ही करना है, फंदा टपाना है, फंदा पकड़ना है इधर, इस फंदे को ले लेना है, ग्रीन से बुनना है, फिर फंदा पलटाना है, इधर ले आना है, इस फंदे को फिर ग्रीन से बुनना है। बाकी सात फंदे हमने फिर बुनने हैं, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। तो तीन सिलाई हमारी कंप्लीट होगी। फोर्थ सिलाई है। फोर्थ सिलाई में हमने बहुत आसान है, पूरे फंदे जो सात हैं वो हमने उल्टे बुनने हैं।
बुन लिए। दो फंदों का एक करना है, थ्रेड इधर करके फिर करना है। ऐसे फिनिशिंग से बुनना चाहिए, तभी तो डिज़ाइन बना हुआ रेडीमेड जैसा दिखेगा। फिर हमने दो फंदे का एक करना है, ये फंदा इधर है थ्रेड और ऐसे। फिर हमने इस थ्रेड से सात फंदे बुनने हैं। ये देखिए, तो हमारी चार सिलाई कंप्लीट होगी। अब हम आते हैं इसकी थ्रेड सारे इधर हैं फिफ्थ सिलाई में। फिफ्थ सिलाई में हमने फूल बनाना है, तो हम क्या करेंगे, हम सात फंदे सिंपल बुन लेंगे। बुन लिए। अब हम रेड थ्रेड से जहाँ फूल बनाना है तो हम रेड थ्रेड को पकड़ेंगे, फूल निकाल लेंगे। एक बार थ्रेड आगे किया, दो बार, तो तीन तीन फंदे बन गए। अब तीन फंदों को हमने इस सिलाई में लेना है, ग्रीन कलर को थोड़ा सा टाइट रखना है और इस कलर से फूल बना देना है। ऐसे थ्रेड आगे करके इससे जो सीधा फंदा दिखता है ना, इससे ये पहले वाला फंदा उठा लेना है, ये जे वाला, ऐसे इसको इधर रखकर उल्टा बुनना है। फंदा बढ़ गया, पीछे करना है छः, पाँच फंदे, छः फंदे सीधे बुनने हैं इस कलर के, बुन लिए। अब जहाँ फिर फूल बनाना है रेड कलर से, फिर हमने इस पीस को उठाना है और थ्रेड आगे करके उल्टा बुनना है। एक तो फूल अच्छा बनेगा, बाकी के सात फंदे सिंपल बुनेंगे। ये हमारी फिफ्थ सिलाई कंप्लीट होगी। अब हम बताएंगे कि रेड थ्रेड जहाँ तक यूज किया है, फिर हमने एक सिलाई सीधी में ही यूज करना है, तो हम थ्रेड को वापस कैसे लाएंगे। तो हमने उल्टी सिलाई पहले पूरी उल्टी बनानी है, लेकिन रेड थ्रेड को हमने राइट साइड अपने सीधी साइड लेके आना है। तो हम पहले थोड़े से फंदे बुनेंगे पूरी उल्टी सिलाई में ऐसे, चाहे आप दूसरे रेड तक बुनिए।
जी ये देखिए, हमने इतने फंदे बुन लिए। इस रेड को हमने आगे लेके आना है तो जहाँ ले आएँगे और इससे फिर हम बाकी के फंदे बुनेंगे। तो ऐसे करेंगे तो हमारा जो थ्रेड है वेस्ट नहीं जाएगा और आगे आकर फिर काम करेगा। तो ये ऐसे पीछे से आएगा, ठीक है। अब हम इस ये फूल बना लिया है, ये देखिए हमारे तीन फूल बने, दो फूल बने। अब बीच में हम दो सिलाई बनाएँगे प्लेन, फिर दो सिलाई बनाकर प्लेन, फिर हम एक जहाँ पे फूल बनाएँगे, एक जहाँ पे, एक जहाँ पे। तो हम दिखाते हैं, हमने फूल बना रखे हैं, वो फूल देखिएगा। ये देखना, हमने ऐसे ये डिज़ाइन बना रखा है फूल वाला, ऐसा ही हमने इस पे बना के दिखाया है। अगर बेस आपने वाइट लगाना है ऊन, तो आप वाइट वूल भी लगा सकते हैं। ये देखिए कितने सुंदर फूल बने हैं, दो चार पाँच, फिर दो चार पाँच के बीच में फिर पांच फूल बने हैं। तो ऐसे आपने फूल बनाने हैं, ठीक है। बनाते हुए आप अपने डिज़ाइन को एडजस्ट करिए, जितने फंदे आपने रखने हैं उतने। ये देखिए, ये रॉन्ग साइड है। रॉन्ग साइड पे हमने हर थ्रेड, क्योंकि जहाँ हम रेड थ्रेड को भूल गए थे वापस लाना फर्स्ट सिलाई में, है ना, जहाँ भूल गए थे इसलिए हम इसको फिर हमें सीधा लाना पड़ा, लेकिन हमने थोड़ा सा ढीला लाए हैं कि जहाँ से डिज़ाइन टाइट ना हो जाए। तो आपने साथ के साथ अगर रेड थ्रेड देखो, इसमें भी हम ले आए हैं, जबकि हमने अभी यूज नहीं करना है, हमने चार सिलाई के बाद यूज करना है, तो हम इस थ्रेड को ले आए हैं। तो बैक साइड से बड़े आराम से ऐसा बनता जाएगा, राइट साइड से। इसको आप बेबी फ्रॉक में बॉर्डर बनाइए, इतना बॉर्डर बना लीजिए बेबी फ्रॉक में, बॉर्डर का काम करेगा। अगर आप बटन पट्टी बना सकते हैं लेडीज़ कार्डिगन में, तो आप ऐसे बटन पट्टी भी यूज कर सकते हैं। हम आपको बटन पट्टी बनाकर भी दिखा देंगे इस डिज़ाइन में, ठीक है। तो आप वहाँ भी इसको यूज कर सकते हैं, जैसे आपका दिल चाहे। जिनको आता है बनाना वो यूज करेंगे, जिनको नहीं आता कि हम बटन पट्टी कैसे बनाएं, उनको हम बनाना बता देंगे कि आपने बटन पट्टी कैसे बनानी है, ठीक है। तो वो हम वाइट कलर में ही आपको बता देंगे। अगर आपको अच्छा लगा हो हमें लाइक करें और सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें, है ना। तो अच्छा लगता है एक दूसरे से मिलना, बातें करना, कमेंट्स पढ़ना, और कमेंट्स के हम आंसर भी देते हैं आपको, आप सबको। अगर आपको अच्छा लगा हो तो thank you.